नमस्कार, मेरा नाम है अंशिता और आप देख रहे हैं Article19 India. उद्धव ठाकरे की शिवसेना ने बीजेपी को नए नाम से नवाजा है। उद्धव गुट का कहना है कि बीजेपी एक ढोंगी, नौटंकीबाज और स्वार्थी किस्म की पार्टी है। बीजेपी के सेंधमारी के चलते उद्धव के हाथ से महाराष्ट्र की सत्ता चली गई थी। तब से ही उद्धव गुट बीजेपी पर हमलावर रहता है, लेकिन इस बार उद्धव की शिवसेना ने बीजेपी को नवकव्वाल की उपाधि दे दी। ऐसे में सवाल तो बनता है कि उद्धव की शिवसेना ने बीजेपी को नवकव्वाल क्यों कहा। दरअसल 2024 लोकसभा चुनाव आते आते बीजेपी की बोली भाषा कुछ बदली बदली लग रही है। लोकसभा चुनाव को लेकर रणनीति बनाते हुए अब बीजेपी मुस्लिम वोटरों को लुभाने के लिए तिकड़ में लगा रही है। ऐसे में पिछले दिनों खबर आई कि मुस्लिम वोटरों तक पार्टी की पहुंच बढ़ाने के लिए सूफी संवाद महाअभियान चलाया जाएगा। इसके तहत बीजेपी के मुस्लिम नेता, केंद्रीय मंत्री और राज्य मंत्री ईद के बाद कव्वाली सुनने दरगाह जाएंगे और कव्वाली के जरिए पीएम मोदी और बीजेपी की नीतियों का प्रचार किया जाएगा। अब बीजेपी की इसी रणनीति को लेकर उद्धव की शिवसेना ने बीजेपी को घेर लिया और तो और उसकी धज्जियां उड़ाते हुए कहा कि बीजेपी का मुस्लिम प्रेम असली ना होकर पूतना मौसी वाला ही है, यानी कि सिर्फ दिखावटी और मतलबी। ये सिर्फ वोट पाने के लिए आपके पास आ रहे हैं और प्यार से सहला रहे हैं। उद्धव ठाकरे की शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना के जरिए बीजेपी के इस ढोंग की पोल खोलते हुए लिखा कि बीजेपी जैसी ढोंगी और नौटंकीबाज पार्टी हिंदुस्तान में दूसरी कोई नहीं होगी। राजनीतिक स्वार्थ के लिए ये लोग कब क्या ढोंग रचाएंगे इसका भरोसा नहीं है। एक तरफ हिंदुत्व के नाम पर मुस्लिम समुदाय पर हमले करवाते हैं तो चुनाव आते ही उन्हीं मुसलमानों को चूमकर सेकुलरवाद का बुर्का पहन लेते हैं। वोटों के लिए सूफी दरगाहों पर जाने वाले मुसलमानों को कव्वाली के जरिए बताया जाएगा कि मुसलमानों को लेकर बीजेपी के मन में कोई बुरा भाव नहीं है। बीजेपी का ये मुस्लिम प्रेम असली ना होकर पूतना मौसी वाला ही है। ये प्यार मुस्लिम समाज के लिए नहीं बल्कि उनके वोटों के लिए है। सामना में आगे लिखा कि लोकसभा चुनाव में अब केवल एक साल ही रह गया है, जिसकी वजह से बीजेपी को मुस्लिम प्रेम की हिचकी आने लगी है। ये हिचकी एक साल तक जारी रहेगी और चुनाव खत्म होते ही रुक जाएगी। एक तरफ हिंदू मुस्लिम विवाद भड़काकर दंगे कराना और फिर खुद ही राजनीतिक रोटी सेकना, यही इस टोली का हिंदुत्ववाद है। इतना ही नहीं, उद्धव गुट ने आरोप लगाया कि रामनवमी और हनुमान जयंती के दिन देश के अलग-अलग हिस्सों में जो घटनाएं हुई थी वो इसी योजना का एक हिस्सा थी। हिंदू मुस्लिम ध्रुवीकरण की राजनीति करने वाली बीजेपी का ये परंपरागत तंत्र है। हाल की सूफी संवाद मुहिम इसी तरह का एक मुखौटा है। उनका मुस्लिम प्रेम भी शुद्ध भावना ना होकर उनके वोटों के लिए है।
इसके साथ ही उद्धव गुट ने बीजेपी की तरफ से मुस्लिमों को साधने के लिए अपनाई जा रही तरकीबों पर भी निशाना साधा। सोचिए, ये वही बीजेपी है जो कर्नाटक में टीपू सुल्तान को गालियां देती है, उन्हें इतिहास का अपराधी बताती है, लेकिन अब उन्हीं लोगों को दरगाहों पर मत्था टेकने से कोई दिक्कत नहीं। आपको याद होगा 5 अप्रैल को कर्नाटक के बिदरी कलाकार शाह रशीद अहमद कादरी को पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया था, जिसको लेकर उद्धव गुट ने बीजेपी को घेरा था। बीजेपी की दोहरी भूमिका पर संपादकीय में लिखा है कि जम्मू कश्मीर में पीडीपी पार्टी के साथ सरकार स्थापित करना बीजेपी का राजनीतिक स्वार्थ था। एक तरफ उत्तर प्रदेश में नए मदरसों को सरकारी अनुदान नकारना, ढाई हजार मदरसों की मान्यता रद्द करना और दूसरी तरफ उसी उत्तर प्रदेश में सूफी संवाद ड्रामे का प्रयोग करना, उत्तर प्रदेश के मदरसों में प्रधानमंत्री मोदी के मन की बात की उर्दू प्रति बांटना, प्रधानमंत्री और इस्लाम के स्कॉलरों के बीच हुई चर्चा की भी उर्दू प्रतियां मदरसों में वितरित करना, मुस्लिम प्रेम का ये झरना बीजेपी के मन में अभी क्यों फूटा? यानी इन सवालों के साथ उद्धव गुट ने बीजेपी के मुस्लिम प्रेम की पूरी असलियत खोलकर रख दी है। दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि उद्धव गुट की ये लाइन महाराष्ट्र में बीजेपी ही नहीं एकनाथ शिंदे के लिए भी मुश्किल खड़ी कर सकती है। ऐसे में देखना होगा कि अपनी छवि को खराब होने से बचाने के लिए अब बीजेपी कौन सी तिकड़म लगाती है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, आप इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।